जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel goal Indian army में। दोस्तों, अगर आप एक लड़की हैं और आप Indian Army में जाना चाहती हैं, भारतीय सेना को ज्वाइन करके अपने देश की रक्षा करना चाहती हैं, तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपने अपने स्कूल या कॉलेज में NCC ज्वाइन कर रखी है, यानी कि अगर आप एक NCC कैडेट हैं, तो आपको NCC से क्या-क्या फ़ायदा मिलने वाला है, आपको कितने बोनस मार्क्स मिलेंगे और आपको हाइट और वेट में कितनी छूट मिलने वाली है और NCC कैडेट की कट ऑफ कितनी रहती है। इन सभी टॉपिक के बारे में आज हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Indian Army को ज्वाइन करके अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो हमारा चैनल आपकी पूरी हेल्प करेगा। हम अपने चैनल के माध्यम से आपको Indian Army को ज्वाइन करने की पूरी जानकारी प्रोवाइड कराएंगे, लेकिन उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर करना होगा और कमेंट में बताना होगा कि अब आप क्या कर रहे हैं और किस पोस्ट की तैयारी कर रहे हैं, जिससे हम आपको बिल्कुल सही जानकारी प्रोवाइड करा सकें। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, बहुत सी गर्ल्स अपने स्कूल और कॉलेज में NCC लेती हैं और NCC की ट्रेनिंग करने के बाद उन्हें NCC के सर्टिफिकेट भी मिलते हैं, लेकिन उन्हें यह नहीं पता होता कि NCC के फ़ायदे क्या हैं और इससे उन्हें वुमेन मिलिट्री पुलिस की भर्ती में कितने नंबर मिलते हैं। तो दोस्तों, उन गर्ल्स को मैं बता दूं कि अगर आपने NCC कर रखी है और आपके पास NCC का ए सर्टिफिकेट है तो आपको महिला आर्मी भर्ती यानी कि वुमेन मिलिट्री पुलिस की भर्ती में आपको पाँच नंबर बोनस के मिलते हैं। और अगर आपने NCC का बी सर्टिफिकेट कर रखा है तो आपको बोनस के दस नंबर मिलते हैं, यानी कि जब आपकी फाइनल मेरिट लगती है तो आपके बोनस के नंबर फाइनल मेरिट में जुड़ जाते हैं और कैंडिडेट को इसका बहुत फायदा मिलता है। और अगर बात करें NCC के सी सर्टिफिकेट की, जो कि बहुत ही कम कैंडिडेट के पास होता है और जिनके पास भी होता है उन्हें इतना फ़ायदा मिलता है कि आप एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते। यानी कि जिनके पास NCC का सी सर्टिफिकेट होता है उन्हें एग्ज़ाम ही नहीं देना पड़ता। इसका मतलब यह है कि अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो आपका पूरा एग्ज़ाम ही माफ़ कर दिया जाएगा और आपको बोनस के रूप में पूरे एग्ज़ाम के सौ के सौ नंबर दे दिए जाएंगे। अब आप खुद ही सोच सकते हैं कि जिसके पास NCC का सी सर्टिफिकेट है उसको भर्ती होने से तो कोई भी नहीं रोक सकता, लेकिन आपको फिजिकल और मेडिकल पास करने होंगे तभी आपको NCC का फायदा मिलेगा। अब मैं आपको NCC ke benefit का पूरा प्रोसेस समझाता हूं कि आपको NCC का फायदा कैसे मिलेगा। देखिए, जब आप वुमेन मिलिट्री पुलिस के फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो उस समय आपको उसमें NCC का टिक लगाना होता है कि आपने NCC कर रखी है, और उसके बाद आपका फिजिकल होता है और फिर मेडिकल। जब आप इन सभी को क्वालिफाई कर लेंगे तो आपका रिटन एग्जाम कराया जाएगा और आपके नंबर जोड़ लिए जाएंगे। जिनके पास ए सर्टिफिकेट होगा उन्हें पांच नंबर एक्स्ट्रा मिलेंगे और जिनके पास NCC का बी सर्टिफिकेट होगा उन्हें 10 नंबर एक्स्ट्रा दिए जाएंगे और ये नंबर आपके एग्जाम के नंबरों में जोड़ दिए जाएंगे। उसके बाद आपकी एक फाइनल मेरिट लिस्ट लगेगी जिसमें एनसीसी कैडेट को फायदा मिलेगा और इस तरह आपको फाइनली सेलेक्ट कर लिया जाएगा और एनसीसी के सी सर्टिफिकेट होल्डर्स को पूरे नंबर दे दिए जाएंगे। दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं कि जिनके पास एनसीसी है क्या उन्हें हाइट में भी छूट मिलती है या नहीं। तो इसका अगर मैं सीधा सीधा जवाब दूं तो आपको एनसीसी के सर्टिफिकेट से हाइट में बिल्कुल भी छूट नहीं मिलती और ना ही एडमिट कार्ड में कोई बेनिफिट मिलता है, यानी कि आपको केवल बोनस मार्क्स ही मिलते हैं। इसके अलावा एनसीसी कैडेट को महिला आर्मी भर्ती में कोई फ़ायदा नहीं मिलता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने एनसीसी से रिलेटेड सभी टॉपिक्स को कवर कर लिया है। अगर फिर भी आपका कोई सवाल बचता है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, हम आपको उसकी पूरी जानकारी प्रोवाइड कराएंगे। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारी आने वाली वीडियोस की सभी नोटिफिकेशन आपके पास सही समय पर पहुंच जाएं। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।